मुंगेर में मुहर्रम को देखते हुए DMASP के नेत्रित्व में भारी संख्या में पुलिस को उसके द्वारा निकाला गया फ्लैग मार्च। मुंगेर के जमालपूर में दो दिन पूर्व मुसल्मानों का धार्मिक प्रतीक जंडा को असामजिक तकों के द्वारा क्षतिग्रत किये जाने के बाद जिला प्रशासम किसी भी तरह को कोई चूप नहीं बरतनी चाहती जिससे किसी अप्रिय घटना का समाना मुंगेर को कार करवाई की जा रही है जहां एक और दर्भंगा में मुहर्रम को ले दो पक्षो में तनाव की स्थिती बनी हुई है और साथ साथ मुंगेर के जमालपूर स्थित्वली पर में भी मुहर्रम का जंडा क्षतिग्रस्ट करने के मामले में दो स्थिती बनी हुई थी हाला कि जंडा क्षतेग्रस्ट के मामले में पोलिस के द्वारा एक नाबालिक की पहचान कर ले आ करवाई की जा रही है पर इस माहौल के बाद जिला प्रशासन के समक्ष ये चुनोती हो गया की वे इस मुहर्रम को कैसे शांतिपूर्ण धंग से संपन्न कराए उसी को ले आज मुंगेर डियम नवीन कुमार और एस पी जगूनात रैगडी जला रैगडी के नित्रित्वा में भारी संख्या में पुलिस फोस के द्वारा मुंगेर और जमालपूर के वालिपूर में फ्लैग मार्च निकाल लोगों अपील किया की शांतिपूर्वक और आ खटना को कंट्रोल कर लिया गया और आज भी वहां स्थलिय निरीक्षन कर सारे पहलूओं पे लोगों से बात की मामले को मैनेज कर लिया गाए साथ ही मीडिया के माध्यम से लोगों से अपील की कीवे राज्यव और जिला की प्रगती को ले आपसी भाई चारे और शांतिपूर्ण माहौल में मुहर्रम को मनाए वही एसपी जगुनात रैड़ी जला रैड़ी ने बताया कि जिले में 750 जिला बाल के साथ साथ मुख्याले से मिले 310 अत्रिक पुलिस बलको जिले के विभिन जगहों पे लगाया गया है और D.A.P. इंस्पेक्टर रैंट के अधिकारी भी इसे मुहर्रम के दोरान शांती व्यवस्था बनाने में अपनी योगदान दे रहे है सब्सक्राइब करते हुए और वहां पे जो भी अतायक है वो बखी गई है लगातार वहां पे सब्सक्राइब करते हैं और अपने परदेश के डिवलपेंट और सहर के डिवलपेंट इले के डिवलपेंट के लिए जो फरव है अपस में तुन वातावरण में अम लोगों को सभी पर्वों को मनाना चाहिए एक डुसरे के एक दुसरे का जो परव है परमपरा है जिती रिवाज उसका संभान चाहिए पूरा जिलावल का साथ सो पचास लगाएगा उसके अलाओ हाँ त्रिफ्ट पीन सो बस एक्स्टाफोस मिला पिलिस निकैलर से और हमारा जो ब्यस्की है पांच की ब्यस्की नहीं लगे होगी और इस्पेक्टर से पांच की वाटी लगाएं जो इसकेंटर की नेकिप्ट में बया करें गें इसके दो कि दो इस निस नियुकर और जो जो हमारा कई चे फांच की दोगें उसके दोगें घ।